हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में एनटीपीसी की तरफ से यानी कि एनटीपीसी लिमिटेड की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल कर आया अप्रेंटिस वालों के लिए, आईटीआई वालों के लिए। यदि आप भी आईटीआई पास आउट हैं तो आप एनटीपीसी में यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करेंगे इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे कि आपको फॉर्म को कैसे भरना है एनटीपीसी लिमिटेड के लिए। देखिए ये जो नोटिफिकेशन पाँच फरवरी दो हज़ार बाईस को ही आया है एनटीपीसी लिमिटेड की तरफ से, जिसमें आईटीआई उम्मीदवारों के लिए एक वर्ष के लिए अप्रेंटिस है ये प्रदान करेगा, ठीक है, एनटीपीसी लिमिटेड की तरफ से, जो कि रिहंद से निकल कर आ रहा है। ये वैकेंसी जो है एनटीपीसी रिहंद में है और वहीं से आप लोगों को फीटर ट्रेड से है तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रीशियन और पासा यानी programming and system administration assistant और वेल्डर, गैस इलेक्ट्रिक और मशीनिस्ट वाले यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। टोटल यहाँ पोस्टों की संख्या बासठ आई हुई है। देखिए, और आपको अप्लाई कैसे करना है तो एन ए पी एस पोर्टल के द्वारा करना है, जो कि W W dot apprenticeship India dot G O V dot in पर नामांकन ऑनलाइन पंजीकृत करना है, ठीक है। ये apprenticeship India dot G O V dot in पर कैसे पंजीकृत करना है इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ये वीडियो आप लोग देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आईटीआई अप्रेंटिस 2022 रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे अप्रेंटिसशिप इंडिया डॉट ओ आर जी पे, चाहे एनसीवीटी हो या एससीवीटी, ऑल इंडिया कैंडिडेट इस पे आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। ये वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख दे दूंगा, तो देख लीजिएगा कैसे आप लोगों को apprenticeship India dot G O V dot in पर आप लोग को नामांकन करना है ऑनलाइन। और ये जो एनटीपीसी लिमिटेड की तरफ से जो अप्रेंटिस रिक्रूटमेंट निकल कर आया है, केवल आईटीआई नामित ट्रेडों में पास उम्मीदवारों को पंजीकरण हेतु खुला रहेगा, यानी कि जो कैंडिडेट यहाँ पे पास आउट हैं उन्हीं के लिए यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। पंजीकरण बंद होने की अंतिम तिथि जो है ये 20 फरवरी 2022 तक है। तो ऑनलाइन आप लोग को फॉर्म भरना है। कैसे भरना है मैं आप लोग को फॉर्म भर के दिखा दे रहा हूँ। कृपया आप केवल योग्य परीक्षार्थी उत्तीर्ण अभ्यर्थी आवेदन करें, यानी कि आप लोग अपियरिंग है तो अप्लाई नहीं कर सकते हैं, यदि पास आउट है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जिन अभ्यर्थियों को परीक्षा परिणाम अभी घोषित नहीं हुआ है उन्हें आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है, यानी कि आपका एग्जाम हो गया है लेकिन रिजल्ट नहीं आया है तो आप इसको अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अप्लाई करने का अधिकतम जो डेट है 20 फरवरी 2022 तक है। और देखिए apprenticeship dot India dot G O V dot in पर आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद हाई स्कूल का फिर बारहवीं का, फिर आईटीआई का मार्कशीट सर्टिफिकेट अपलोड करना है, चरित्र प्रमाण पत्र अपलोड करना है, फिर संबंधित प्रमाण पत्र जैसे ओबीसी, एसटी, एससी हैं वो आपका category certificate, passport size photo और आधार कार्ड और पैन कार्ड, कोई भी एक अपना जो है अपना आईडी प्रूफ आप लोग क्या करेंगे अपलोड करेंगे, ठीक है। चलिए अब मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लेकर चलता हूं और आपको कैसे रजिस्ट्रेशन करना है वो मैं बता रहा हूं। तो आपको सबसे पहले कहाँ से रजिस्ट्रेशन करना है, apprenticeship dot India dot G O V dot in पर।
जो कैंडिडेट ऑलरेडी इस पर लॉगिन किए होंगे, यानी कि ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन किए होंगे, तो वो उनको ला, बस लॉगिन कर लेना है। और जो कैंडिडेट अभी रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो यहाँ से रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन का वीडियो का लिंक मैं दिखा दिया हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा। अब आपको रजिस्ट्रेशन करने के बाद यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन में आप लोगों को अपना ईमेल आईडी और यहाँ पे आपका जो ईमेल आईडी है और पासवर्ड डालकर यहाँ पे टिक करके आप लोगों को लॉगिन कर देना है। चलिए मैं लॉगिन कर ले रहा हूँ। यहाँ यहाँ पे मैं लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालकर यहाँ पे मैं टिक करूँगा और लॉगिन कर लेना है। आपको भी यही प्रोसेस अपनाना है। लॉगिन हो जाने के बाद आपको मैं दिखा दे रहा हूँ, ये लॉगिन हो चुके हैं आप लोग। यहाँ पे आपका फ़ोटो वगैरह जो है वो दिखाई देने लगेगा। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे थ्री डॉटेड लाइन पे क्लिक करना है लॉगिन करने के बाद। अब यहाँ पे आप लोगों को अप्रेंटिस अपॉर्चुनिटीज़ दिखाई दे रहा है, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे अप्रेंटिस अपॉर्चुनिटी पे क्लिक करेंगे, थ्री डॉटेड लाइन पे क्लिक करके इसको ऊपर कर लीजिएगा, ठीक है। ऊपर की तरफ जाना आना है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सिलेक्ट कोर्स दिया है और सर्च कोर्स दिया है और सर्च लोकेशन दिया है और इस्टेब्लिशमेंट नेम दिया है। तो आपको इस्टेब्लिश नेम में आपको रिहंद डालना है। क्या डालना है? रिहंद। मैं यहाँ पे रिहंद लिख रहा हूँ, R I H A N D, ठीक है। रिहंद टाइप करने के बाद आपको तो नहीं लिया, यहाँ पे रिहंद टाइप कर देना है, R I H A N D, Rihand, ठीक है। एक मिनट, तो रिहंद टाइप कर, तो देखिए ये सोनभद्र जिला से रिहंद है पड़ता है। तो लोकेशन में मैं यहाँ पे क्या डालूंगा, सोनभद्र डालूंगा, सोन B H A D R A, Sonbhadra, ठीक है। तो लोकेशन में आप लोग भी सोनभद्र डाल देंगे, ठीक है। यहाँ पे सोनभद्र डाल दिया आपने। सोनभद्र के बाद ये इस्टेब्लिशमेंट नंबर है ई जीरो ग्यारह छः जीरो नौ ट्रिपल जीरो वन सिक्स, ठीक है। ये आपको डाल देना है। तो आपको यहाँ पे N T P C Rihand post बिजनौ बीजपुर पिन कोड भी दिखाई देगा, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको नीचे की तरफ आना है। अब नीचे की तरफ आएंगे तो आपको देखिए यहाँ पे पांच अपॉर्चुनिटीज़ दिखाई दे रहा है फीटर का, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे प्रीवियस डेट दिखाई देगा चौदह सात दो हज़ार बीस, ठीक है, पोस्टेड ऑन, लेकिन ये नहीं मानना है, ये नोटिफिकेशन मैं दिखाया हूँ, ये अभी रिसेंटली आया हुआ है, आपको यहीं से अप्लाई भी करना है, ठीक है। यहाँ पे वेल्डर गैस इलेक्ट्रिक के लिए निकल कर आया है, यहाँ से अप्लाई कर देंगे। और अप्लाई करके मैं दिखा दे रहा हूँ, यहाँ इलेक्ट्रीशियन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, देखिए एनटीपीसी रिहंद में ही। उसके बाद यहाँ पे वेल्डर गैस इलेक्ट्रिक यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। फिर आप अदर जो programming and system administration administration assistant का है, यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये पांच अपॉर्चुनिटीज है। तो चलिए मैं दिखा दे रहा हूँ। जैसे मान लीजिए कि आपको इलेक्ट्रीशियन में यहाँ अप्लाई करना है तो आपको अप्लाई पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे अगर आप व्यू करना चाहते हैं, डिटेल देखना चाहते हैं तो व्यू पे डिटेल देख लेंगे कि क्या क्या है, कितना आपको स्टिपेंड मिलेगा वगैरह वगैरह।
ठीक है। तो यहाँ पे वर्किंग डे यहाँ पे सात दिखाया गया है, ऑपरेटिंग स्टेट वन है और यहाँ पे अन्य डिटेल आप लोग जो देखना चाहते हैं वो देख सकते हैं। उसके बाद अब आपको करना क्या है, या तो आप बैक जाकर अप्लाई कर लीजिए या यहाँ पे अप्लाई फॉर the इस अपॉर्चुनिटी लिखा है, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे और लोकेशन में आप एनी लोकेशन जो दिया हुआ है वही रहने दीजिए, एनी लोकेशन कोई। उसके बाद अब आपको करना क्या है, अप्लाई पे क्लिक करना है, ठीक। और जैसे अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो आपको सक्सेसफुली अप्लाई दिखाई देगा और यहाँ पे आप लोगों को दिखाई देगा ऑलरेडी अप्लाइड ऑन फरवरी दो हज़ार नौ फरवरी 2022 को। और आपको इसको चेक करना होगा तो कैसे चेक करेंगे, तो आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहली बात आपको ध्यान रखिएगा, आप अपना प्रोफाइल जो है वो हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करके ये फॉर्म को भरेंगे, ठीक है। आपको जैसे आपके नाम पे क्लिक करना है और यहाँ पे प्रोफाइल वगैरह चेक कर लीजिएगा, आपका हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। प्रोफाइल पे क्लिक करके आपको नीचे की तरफ आ जाना है। चलिए मैं नीचे की तरफ जा रहा हूँ और यहाँ पे देखिए आप लोग को सारी दिखाई देगा कि आपका प्रोफाइल कितना कंप्लीट है ना। यहाँ पे देखिए नाइन्टी परसेंट के आसपास है। इसमें आप लोग को एजुकेशन डिटेल अपना दे देंगे तो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। जो जो डिटेल है जैसे प्रेफरेंस आईटीआई इलेक्ट्रीशियन से करना है तो वो प्रेफरेंस आप लोग दे लीजिएगा और आधार वेरिफिकेशन कर लीजिएगा तो ये आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। हंड्रेड परसेंट प्रोफाइल कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए यहाँ पे जैसे कि आप अपनी प्रोफाइल एडिट कर लेंगे तो इसमें कुछ चीज़ें छूटा हुआ है जो दस परसेंट रह गया है, जैसे गार्जियन रिलेशनशिप छूट छूटा हुआ है, फिर डिसेबल परसेंटेज ये वगैरह छूटा हुआ है। तो इसको जैसे ही आप लोग सारी डिटेल कंप्लीट करेंगे तो आपको यहाँ पे जो नाइन्टी परसेंट प्रोफाइल यहाँ पे अभी दिखाई दे रहा है वो हंड्रेड परसेंट दिखाई देगा। तो आप लोग अपना हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करके इसको अप्लाई करिएगा। हंड्रेड परसेंट अप्लाई कैसे करना है, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट प्रोफाइल कैसे कंप्लीट करना है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा वीडियो में, तो वहाँ से जाकर आप लोग क्या करिएगा देखकर अपना रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। और आपको अपना फॉर्म कैसे देखना है, तो फॉर्म देखने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको अपनी डैशबोर्ड पे चले जाना है। जैसे ही डैशबोर्ड पे जाएंगे तो नीचे की तरफ देखिए यहाँ पे वन एप्लीकेशन फॉर्म दिखाई देगा, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे इस पर तो आपको नीचे की तरफ जाना है। नीचे की तरफ जाएंगे और आपको यहाँ पे दिखाई देगा आपने अप्लाई किसके लिए किया था यहाँ पे, ठीक है। और रिहंद मतलब एनटीपीसी रिहंद है और नौ फरवरी को इसको अप्लाई किया गया था, यहीं से आप लोग देख सकते हैं अप्लाई हो गया है, ठीक है। तो ऐसे ही कर लेना है, अप्लाई करने में कुछ नहीं है। लेकिन इसकी तरह कोई भी क्वेरी होगी तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा कि आने वाली सभी आईटीआई अप्रेंटिसशिप की इंफॉर्मेशन, जॉब की इन्फॉर्मेशन और आईटीआई की तैयारी वगैरह की इन्फॉर्मेशन आपको मिलता रहे। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए बाय।